So hey guys this is WARRIOR HIGH RIDER welcome back to my new video. तो जैसा कि आपको पता है इंडियन मार्केट्स में काफ़ी ज़्यादा जो बाइक्स कंपनी है उन्होंने एक दूसरे से हाथ मिला लिया है और अपनी पार्टनरशिप करते हुए सामने ही हमको वैसे ही देखने को मिल जाती है हीरो की mavrick 440 me x machine, जो कि हार्ले की आप कॉपी कह सकते हो, लेकिन भाई हार्ले महँगी आ जाती है आपकी 440 वाली और ये आपकी मिलेगी उससे सस्ती। ठीक है गाइस, हीरो कंपनी में तो आपको सस्ती मिल जाएगी और सेम मशीन आपको हार्ले में महँगी मिल जाएगी। अब बात करते हैं इसके बॉडी टाइप की। तो गाइस इसकी बॉडी टाइप आती है ट्रेलिस फ्रेम बॉडी में और साथ में ही इसमें आपको एक ही कलर देखने को मिल जाता है जो आता है मैट ब्लैक और ग्रे कलर में। ठीक है गाइस, इसी का कॉम्बिनेशन से ये बाइक अपनी देखने को मिल जाती है। अब बात करते हैं हम इसके फ्रंट की। तो फ्रंट पे आपको देखने को मिलेगा मैट ग्रे कलर की आपको काउल मिल जाएगी। अब बात करते हैं हम इसके हेडलाइट की। इसमें आपको प्रोजेक्टर लाइट मिल जाएगी और डीआरएल लाइट मिल जाएगी। ठीक है इस और एलईडी लाइट भी मिल जाएगी। अब आ जाते हैं हम इसके मरगाड़ और टायर की तरफ। जो इसका मरगाड़ है वो फुल ग्रे कलर में दे रखा है आपको मेटल का। ठीक है गाइस, काफ़ी स्टाइलिश है। और अब बात करते हैं इसके टायर की, जो 110 70 17 का इसका हमें फ्रंट का टायर देखने को मिल जाता है। ठीक है, साथ में ही हमें डिस्क 320 एम एम की इसकी डिस्क मिल जाती है, बाइबर की डिस्क आती है इसमें। अब बात करते हैं हम इसके फ्रंट के सस्पेंशन की, जो टेलीस्कोपिक फ्रंट के फोक आते हैं 130 एम एम के with reflector light, dual reflector light आती है आपके सेफ्टी के पर्पज पे। अब बात करते हैं हम इसके इंडिकेटर की, जो आते हैं हीरो बैजिंग के साथ फुली डी, उसमें आप हज़ार लाइट भी जला सकते हो। ठीक है, एलईडी इंडिकेटर आते हैं इसके अंदर। और गाइज इसका जो व्हील बेस है वो आता है 1388 mm का। अब आ जाते हैं हम इसके राइड प्रोफाइल में। राइड प्रोफाइल में पीछे की तरफ हमें मिलता है एग्जॉस्ट के पाइप जो जा रखा है अपना, उसका गार्ड, ताकि भाई पैर वगैरह किसी का ना जले। ये सेफ्टी पर्पज में सबसे बढ़िया दे दिया गया है। यहाँ पर आपको हॉर्न देखने को मिल जाता है साइड में, लेकिन आपको उसके ऊपर कवर भी देखने को मिल जाता है यहाँ पर आपको। ठीक है गाइज, ताकि हॉर्न का पता भी ना चले कहाँ से बज रहा है कहाँ से नहीं बज रहा। अब बात करते हैं हम इसके इंजन की, जो आता है single cylinder 440 CC air cooled with oil cooler, जो प्रोड्यूस करता है 27 BHP power 6000 RPM के साथ। ठीक है गाइज, और इसमें हीरो की बैजिंग भी आपको ग्लोज ब्लैक कलर में आपको नीचे को देखने को मिल जाएगी। और जो इसके रियर ब्रेक के पैडल है वो भी आपको स्टेनलेस स्टील के ब्लैक कलर के शाइनिंग में मिल जाएंगे। और जो इसके फुटरेस्ट है फ्रंट के और रियर पिलियन राइडर के दोनों फोल्डेबल है, ताकि यूज़ में हो तो ठीक है, नहीं तो फोल्ड हो जाए, बाइक वाइक गिरे तो मतलब फोल्ड हो जाए, जल्दी से टूटे ना। और जो इसकी बॉडी फ्रेम है वो ब्लैक कलर में आपको देखने को मिल जाती है। अब बात करते हैं हम इसके एग्जॉस्ट की, जो ब्लैक मैट कलर में आपको देखने को मिल जाता है। ठीक है, यहाँ पर आपको कार्ड भी मिल जाते हैं ऊपर, और काफ़ी शाइनी लुक है, काफ़ी मतलब डस्ट प्रूफ है ये, इसमें जल्दी से गंदा वगैरह नहीं होगा। अब बात करते हैं हम इसके रियर के सस्पेंशन की, जो आपको ब्लैक कलर में देखने को मिल रहे हैं, hydraulic rear twin shock swing arm mount है। अब बात करते हैं हम इसके रियर के डिस्क की, जो आता है 240 mm की विद एबीएस चैनल के साथ। अब बात करते हैं हम इसके रियर के टायर की, जो, जो कि आपको एमआरएफ स्टील ब्रेस कंपनी के देखने को मिल जाएंगे, जिनका साइज आता है डेढ़ सौ साठ सत्रह का आपको टायर साइज देखने को मिल जाएगा। ठीक है गाइस, डेढ़ सौ साठ जेड आर सत्रह का। ठीक है गाइस, राइड, राइड वगैरह करने में आपको कोई दिक्कत वगैरह ना हो, लीन वगैरह भी करो तो भी आपको दिक्कत वगैरह ना हो। अब आ जाते हैं हम इसके ऊपर की तरफ। ऊपर की तरफ आपको स्टाइलिश फ्रेम मिल जाता है देखने को। ठीक है, और यहाँ पर पीछे की तरफ आपको बैक रेस्ट आर्म मिल जाता है ग्रे कलर का और पीछे की तरफ आपको हीरो की बैजिंग के साथ अपना मडगार्ड मिल जाता है बैक साइड में, काफ़ी मजबूत है। नीचे की आप देख नीचे की तरफ आप देख सकते हो इसमें मेटल लगा हुआ है अपना रोड, ताकि भाई टूटे वूटे ना, अगर बाइक वगैरह पीछे से कोई टच कर देता तो टूटेगा नहीं, काफ़ी स्ट्रॉन्ग दे रखा है। और जो पीछे की टेल लाइट दे रखी है इसमें रेड कलर की दे रखी है एलईडी टेल लाइट। और यहाँ पर भी आपको हीरो बैजिंग के साथ इंडिकेटर मिल जाते हैं व्हाइट कलर के हजार्ड लाइट के साथ। साथ में हमको पीछे की तरफ मडगार्ड पे रिफ्लेक्टर लाइट भी मिल जाती है रेड कलर की। लेफ्ट साइड में भी आपको मोनोशोकर देखने को मिल जाते हैं ब्लैक कलर के। उसके बाद आपको चैन्स पॉकेट देखने को मिल जाता है, उसके ऊपर कवर देखने को मिल जाता है। इसकी जो ग्राउंड क्लियरेंस है वो आती है वन सेवेंटी फाइव एम एम की। साथ में हमें एक सिंगल स्टैंड इसमें ब्लैक ग्लोस कलर का देखने को मिल जाता है, स्टेनलेस स्टील का, काफ़ी मजबूत है, ठीक है इस। और यहाँ पर फोल्डेबल आपको फुटरेस्ट मिल जाते हैं राइट साइड लेफ्ट साइड में भी, दोनों के दोनों फोल्डेबल ही है फुटरेस्ट। अब बात करते हैं इसके क्लच सिस्टम की, जो इसके अंदर जो गियर्स मिल जाते हैं वो आपको सिक्स गियर में आती है, ठीक है इस। फर्स्ट डाउन है, बाकी फाइव अप है। और जो इसमें क्लच सिस्टम आता है multi plate wet type assist slipper clutch आपको देखने को मिल जाता है, इसमें स्लीपर क्लच भी आपको देखने को मिल जाएगा। और अब बात करते हैं हम इसके सीट की, जो इसकी सीट हाइट है वो आपको मिलती है 803 एम एम की सीट मिल जाती है। सिंगल सीट गाइज इसमें आती है और काफ़ी कुशनिंग है फ्रंट की भी और बैक प्लेन राइडर की भी। अब आ जाते हैं हम इसके टैंक पे, जो मैट ब्लैक कलर और mavrick 440 की बैजिंग के साथ आपको देखने को मिल जाता है, जो कि आता है 13.5 लीटर का इसका टैंक आता है। टैंक के ऊपर थोड़ा सा हमें मिल जाता है यूएसबी चार्जर का पोर्ट, जिससे आप फ़ोन वगैरह लॉन्ग राइड पे कर सकते हैं, ठीक है। अब आ जाते हैं हम इसके लेफ्ट साइड में स्विच इसके साइड में, ठीक है, जहाँ पर आपको पास का बटन देखने को मिल रहा है, यहाँ पर आपको इंडिकेटर के स्विच मिल जाते हैं और हॉर्न का स्विच ग्रे कलर में मिल जाता है। अब बात करते हैं इसके मीटर की, जो इसका मीटर है फुली डिजिटल में देखने को आपको मिल जाता है, जिसमें आपको एनालॉग और डिजिटल मीटर फुल आपको फंक्शन देखने को मिल जाएंगे। न्यूट्रल लाइट्स मिल जाएगी, इंडिकेटर देखने को मिल जाएंगे, ब्लूटूथ कनेक्टिविटी भी आपको इसमें देखने को मिल जाती है, एबीएस लाइट भी आपको देखने को मिल जाती है। और गाइज की होती तो मैं सारा कुछ ऑन करके आपको दिखा देता। अब आ जाते हैं हम इसके राइट साइड में। राइट साइड में आप इसको हज़ार या पार्किंग लाइट बटन भी बोल सकते हो, स्टार्ट और सेल्फ का भी स्विच मिल जाता है। साथ में ही आपको इग्निशन स्विच मिल जाता है रेड कलर का देखने को, ब्लैक ग्लोस करके मिरर मिल जाते हैं यहाँ पर आपको देखने को। और जो उसका हैंडल है वो मैट ग्रे कलर में भी लगा सकते हो और मैट ब्लैक कलर भी बोल सकते हो आप इसको, ठीक है गाइस। और टैंक पे आपको mavrick 440 की ड्यूल बैजिंग मिल जाती है दोनों साइड में, राइट में भी और लेफ्ट में भी। और यहाँ पर आपको ऑयल कोल्ड सिस्टम देखने को मिल जाएगा। यह आपकी लॉन्ग राइड और शॉर्ट राइड पे भी हेल्प करता है, इंजन हीट वगैरह होता है तो भाई इसमें हेल्प करता है ये ठंडा होने के लिए, ठीक है। इस फ्रंट से भी आप देख सकते हो इसका लुक कैसा आ रहा है, जो कि काफ़ी स्टाइलिश दिखता है, ठीक है गाइस। लेकिन दूर से आप देखोगे तो भाई ये दिखेगा ही नहीं कि इसमें एयर ऑयल कूल्ड सिस्टम भी हैगा। अब बात करते हैं इसके मिरर की, जो इसका मिरर आता है वो ब्लैक ग्लोस कलर में आपको मिरर देखने को मिल जाता है हीरो बैजिंग के साथ। अब बात करते हैं हम इस बाइक के वेट की, जो आता है 191 केजी का। तो गाइस बात करते हैं अब इसके प्राइस की, तो गाइस ये आपको शोरूमों में फरवरी के बाद मिल जाएगी 1,80,000 से 2 लाख के बीच में, ठीक है गाइस, कंपनी अभी यही बता रही है। सो गाइस ये थी मेरी Hero mavrick 440 के ऊपर इन्फॉर्मेटिव वीडियो। होप सो आप सबको मेरी वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी हो। किसी और इन्फॉर्मेटिव वीडियो के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक और शेयर भी कर सकते हैं, ठीक है गाइस। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, till take care, bye bye. किसी और बाइक के साथ, रब रखा।